नमस्कार आप सभी का स्वागत है तिवारी अकैडमी में आज हम बात करने वाले हैं कक्षा 6 के लिए गणित की पाठी पुस्तक के अंतरगत आने वाले अध्याय चार की जिसका शीर्शक है आधार भूत ज्यामिती अवधार नाए इसके अंतरगत हम आज बात करेंगे सबसे प्रश्नवली 4.1 की लेकिन प्रश्नवली 4.1 को समझने से पहले कुछ चीजें हैं जो हमें समझ लेनी चाहिए तो हम उन पर थोड़ी सी चर्चाहिए आप मैं आपके साथ मैं कर लेता हूं ठीक है तो आप ध्यान से समझेगा मुझे एक बार बताईए कि अगर आपने काग पर एक पैंसिल से पैंसिल का जो नुकिला वाला भाग होता है हिस्सा होता है अगर उससे आपने एक चिन्न लगाया चिन्न कैसा होगा देखिए मैं आपके सामने लगाता हूं चिन्न जो है वह ऐसा होगा दिखा आपको यह चिन्न जो मैंने लगाया स्क्रीन पर छोटा सा एक dot लगाया है मैंने यह यह है मैं arrow से बता देता हूं वो चिन कहां है यह है वो चिन जो मैंने लगाया है यह वाला ठीक है यह चिन arrow जिसकी तरफ विशारा कर रहा है ठीक है तो अब आप एक बात ध्यान देंगे न कि pencil जो है आपकी उसका जो आपका सिरा है pencil का जिससे आप लिखते हैं जिसको आप नोक भी कहते हैं वो जितनी ज्यादा नुकिली होगी जितना ज्यादा नुकिला होगा चिन जो है वो उतना ही ज्यादा छोटा होगा है ना सूख्ष्म होगा लगभग आप मान लेजे कि एक बिना दिखाई देने वाला सूख्ष्म चिन भी हो सकता वह जो आसानी से नहीं दिखाई देए बहुत ध्यान से लेखने भरी दिखाई देगा है तो यह जो चिन्न से जहादू छोटा होता है इसको हम कहिते हैं बिन्दू कि अवधार्णा का अभास कराता हलो पिस involvement की चोटी पर्टिप्र colog location अबस्थिति की बात होती है तो खिक थे क्या होता है मैं अपको बार बतानू कि यहां इन यह 5 तो हमें इन बेंडू को अच्छे से वैक्त करना है न談र नाम करना पड़ेंगा तो इसको मैंने यह ये B बिंदू है, ये C है, ये D है और ये E बिंदू है, ठीक है, इसमें कोई डाउट नहीं रखेंगे आप, कि बिंदू जो होते है ना, उनका जो बहुत ही ज़्यादा छोटे होने चाहिए हमेशा, ठीक है, तो अब आपको ये समझ में आ गया कि बिंदू क्या होते हैं, ठी जो है कि यह यह आपका कागस मैंने शहर्ट काका टुकड़ा हुए अब इस कागस के टुकड़े को आप इस तरहте ए यहां से मॉड देंगे मौड दीए उस तो मोड़ दे़ीर के बाद में जब आप उससे खोलेंगे तो इस तरह से आप देखेंगे कि एक मोड आ जाएगा उसमें मोड पैदा हो जाएगा उसका अगर्ज में है ना तो यह जो मोड पैदा होगा आप समझ लीजिए कि यह जो मोड का निशान जो आपको दिख रहा है यही जो है हमारा एक रेखा खंड कहलाएगा यही जो है हमारा क्या कहलाएगा रेखा खंड कहलाएगा ध्यान से अगर इस शब्द को आप समझेंगे तो खंड का मतलब होता है टुकडा रेखा का एक टुकडा एक खंड जब हम किसी एक हिस्से की बात करेंगे तब हम कहेंगे ठीक है मान लीजे भाई कि अब आप जो है आपने क्या किया यहां पे एक धागे को इस तरह से पकड़ा और उसको जो है आपने टाइट मतलब पकड़ लिया ठीक है इस तरह से खीचा आपने उसको तो आपके इस धागे को ऐसा टाइट खीचने से है न एकदम आप उसको ऐसे समझ ल लिया तो दोनों सिरों को कसकर जब आपने इसके पकड़ा कोई भी डील नहीं छोड़ी तो भी क्या होगा आपको एक रेखा खंड को ही निरूपित करेगा रेखा खंड के बारे में ही बताएगा इस पश्ट है रेखा खंड क्या हो गया अब देखिए आप एक बात ध्यान से समझ गये न कि जब भी हम रेखा खंड की बात करेंगे तो रेखा खंड में क्या होगा जैसे इसे एक है cand जो मैंने हाप आपके सामनें नाम दे दिया A और इसको नाम दे दिया B या PQ या RS कोई भी नाम दे सकते हमारी मर्जी ठीक है तो बिंदू क्या होता है ये भी आप समझ गये रेखा खंड क्या होता है ये भी आप बहुत अच्छे से अभी समझ गये ठीक है अब समझ ये अब मैं आपको एक दूसरी स्तिति समझाता हूँ यह दो एरो का मतलब यह है कि यह जो अभी मैंने line खीची है यहाँ पे आपके सामने जिसमें मैंने दो एरो लगाए है तीर के निशान यह यह बता रहे है कि यह अनन्त तक आगे बढ़ सकती है इस दिशा में भी और इस दिशा में भी इसका कोई अंत नहीं है इसका कोई भी अंत नहीं है इसे व्यक्त करने के लिए हमने इसके एक हिस्से में दो बिंदू को नाम दे दिया A और B जो हमें इस रेखा खंड को हमसे हमारा परिचे करा रहे हैं ठीक है कल्पना कीजिए कि A से B तक के जो है एक रेखा खंड यानि A भी है इसको A से आगे की एक दिशा में और B से आगे दूसरी दिशा में बिना किसी अंत के हमने इसको विस्तरत कर दिया है ठीक है तो यह जो रेखा आप देख रहे हैं यह आपको प्राप्त यहां पे हो गई ठीक है अच्छा बताइए क कि आप एक कागस पर कागस को मोड के बोल सकते हैं रेखा यह नहीं कर सकते ऐसा इसलिए नहीं करेंगे क्योंकि यह जो है न अनिश्चित रूप से विस्तरत होती है आगे बढ़ती है ठीक है तो आप कागस पर एक पूरी रेखा कभी भी नहीं खीच पाएंगे ठीक है एक छोटा सा हिस्सा जैसे मैंने भी आपको स्क्रीन पर दिख रहा है न एक छोटा सा हिस्सा आप उससे जरूर व्यक्त कर सकने हैं लेकिन पूरी रेखा आप नहीं खीच सकते यह दोनों ही दिशाओं में अनिश्चित रूप से विस्तरत होती है निरंतर बढ़ती है ठीक है औ और मैं आपको एक और बात बनालेता हूं कि एक जो रेखा होती है न इसपर असंग के बिंदू इस्थित होते हैं अब आप सोचिए यह आगे बढ़ती चली जैए बढ़ती चली जाएगी अन्त ही नहीं है तो इस पर ए統 कितने भी बिंदू हो सकते हैं एक बिंदू यहां में क्या बोलते हैं लाइन तो देखें मैं आपको बताता हूँ लाइन का जो लैटर है ल से भी हम कई बार रेखा को निरोपित करते हैं इस पश्ठ होगे आपको ठीक है अच्छा जब हमने ये समझ लिया कि बिंदू क्या है रेखा कंड क्या है रेखाएं क्या है ये भी हमने समझ लिया रेखा क्या होती है तो अच्छा मुझे एक बार बताइए मान लीजे दो रेखाएं है इस तरह से जा रही है ये एक रेखा है और ये एक दूसरी रेखा है ये जो पहली रे रेखा है इसका नाम दे दिया मैंने आपको RS ठीक है दो रेखाएं है और दोनों अपने पत्र पर आके बढ़ रही है लेकिन आप एक चीज धियान दे रहे हैं यहां पे कि यह जो दोनों रेखाएं है PQ और RS यह एक दूसरे को काट रही है एक बिंदू पर प्रतिछेत कर रह करती हैै एक दूसरे को प्रतिछेत करती है तब हम इनहें कहते है क्या प्रतिछेती रेखाएं अंग्रेजी हों हम इनре कहते हैं intersecting lines, intersecting lines कहेंगे हमेने, इस पश्ट है, प्रतिच्छेदी रेखाएं कहेंगे, ठीक है, ये एक दूसरे को प्रतिच्छेद कर सकती है, यानि ये काट सकती है, ठीक है, अच्छा, अब हमने ये तु समझ लिया कि प्रतिच्छेदी रेखाएं क्या होती है, ठीक है, अच्छा, अब मैं आपको एक और आकरती बनाता हूं मैं इसको भी मिटा रहा हूं आप चाहे तो स्क्रिंशॉट ले सकते ठीक है मिटा देता हूं अब मैं एक और आकरती आपके सामने बना रहा हूं अब आप मुझे बताइएगा कि यह जो आकरती मैं बना रहा हूं इसमें आपको क्या समझ में आ ठीक है मैं आकरती अभी बना देता हूं यह आकरती ठीक है यह मैंने एक आकरती बना दी यहां पर आपके सामने और मैं इसको नाम दे रहता हूं ए बी और यह सी और यह डी ठीक है अच्छा ठीक है यह आकरती यहां पर ऐसी हो गई फिर इस तरह से अब मुझे बताईए यह जो आकरती आप देख रहे हैं नीचे भी मैं इनको नाम दे रहता हूं जैसे मैंने नाम दे दिया इच्छ जी ठीक तो अब मुझे बताईएगा आप कि यह जो नाम मैंने यहां पर दे दी ए बी सी डी इस इस तरह से जो एक बिन्दू डी है और सी डी है यह जो आ पर आकरके मिल रही है लेकिन एक चीज आपको ध्यान देनी होगी कि ये जो रेखा है AB और ये जो रेखा है हमारी कौन सी DC या CD कह लीजे आप क्या ये रेखा हैं आपस में कभी मिलेंगी हम इनको अलग से अगर इस तरह से खीच दे तो ये कुछ इस प्रकार है सही कहा मैंने क्या ये रेखा हैं आपस में कभी आपको मिलती हुई दिखाई देंगी नहीं दिखाई देंगी ये रेखा है आपस में कभी भी नहीं मिलेंगी नहीं मिलेंगी नहीं मिलेंगी तो आप मेरी बात ध्यान चे समझेगा मैं आपको क्या कह रहा हूँ यहापर मैं आपसे यह कह रहा हूँ कि यह जो मेज मैंने आप एक चितर जैसा बनाया है इसके प्रिष्ट पर कुछ रेखाए हैं जो परस पर प्रतिछेद नहीं करती है चाहे हम उन्हें कितना भी बढ़ाले वो एक दूसरे को से कभी नहीं मिलेंगी है ना तो यह जो रेखाए है जो एक दूसरे से कभी भी नहीं मिलने वाली इन्हें हम सामांतर रेखाए कहेंगे सामांतर मतलब आप चाहे यहां से यहां का डिस्टेंस नाप लीजिए यहां से यहां का distance ना पलीजिए यहां से यहां का distance यानि दूरी ना पलीजिए चाहें यहां से यहां की दूरी ना पलीजिए यह दूरी हमेशा बराबर रहेगी एक समांतर रेखा की सबसे बड़ी विशेश्टा पता है क्या होती है एक सामानतर रेखा की सबसे बड़ी विशेशता ये होती है बच्चो की ये दो सामानतर रेखाए हैं इस बिंदू से इस बिंदू के बीच की दूरी जितनी होगी वो ये दूरी इस बिंदू से इस बिंदू के बीच की भी होगी ठीक है तो मुझे उमीद है कि आपको ये बह समानतर रेखाएं क्या होती है यह आपको समझ में आ गया होगा ठीक है चलिए अब इस प्रश्णा वाली को समझने से पहले एक और छोटी सी चीज बची है उसको भी समझ लेते हैं बहुत महत्वपून ही है वो है किरण अब आप कहेंगे सर यह किरण मतलब क्या तो देखिए मैं आपको बताता हूँ मान के चलिए है ना मान लीजिए बस कि यह जो है आपका सूर्य है और सूर्य से जो है आप जानते हैं क्या निकलती है सूर्य की किरणे क्या निकलती है सूर्य की किरणे निकलती है आपने देखा होगा यह बिल्कुल वही किरण है आप कहेंगे क्या सूर्य की किरण की बात हो रही है यह बिल्कुल सूर्य की किरण की बात हो रही है यह वही किरणे है जो सूर्य में होती है जो प्रकाश में होती है प्रकाश की क भाग होती है और मैं आपको बता दूं कि यह एक बिंदू से प्रारंब होती है जैसे सूर्य से निकल रही है सूर्य के किसी एक बिंदू से एक रेखा निकल रही है न तो इनका प्रारंबिक बिंदू अवश्य होता है ठीक है तो जैसे इसको निरूपित करना हो तो यह दिमदु , नहीं होता। जैसे माली जा इसको आमने नाम दे दिया और एक दूसरे बिंदु से इसको निरुपित कर दिया तो एक किरन और इसका प्रारंविक। बिंदु लिख देता हूं प्रारंबिक बिंदू होता है इसको आप अंग्रेजी में कहते हैं इनीशियल पॉइंट इनीशियल पॉइंट इसका एक इनीशियल पॉइंट होता है प्रारंबिक बिंदू तो होता है लेकिन इसका अंतिम बिंदू नहीं होता ठीक है अब अगर आप यहां पे देखेंगे तो दाई और किरन की दी हुई मतलब यह जो दाई और जो जा रही है किरन यहां से इस तरह से यह अंततक विस्त्रत है ठीक है ना आगे बढ़ रही है इस पस्ट है तो अब मुझे उम्मीद हो ए कि आपको यह अच्छे समझ में आ गया होगा कि किरण क्या होती है है ना रेखा खंड क्या होता है सामांतर रेखाएं क्या है प्रतिछेदी रेखाएं क्या है है ना बिंदू क्या होता है ये सब चीजें हमने अभी बहुत अच्छे से यहां पे समझ लिए है बच्चो अब जो है हम आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हमारी ये वाली प्रशनावली की जो है हमारे सामने कौन सी प्रशनावली 4.1 ठीक अब इसमें सबसे पहला प्रशन जो लिखा हुआ है आप समझ रहे हैं ये समझना बहुत जरूरी था बुनियादी बाते थी अगर नहीं बजी नहीं आती इसलिए प्रशन क्रमांग के एक है सलगना आकरती का प्रयोग करके निम्न के नाम लिखिए ठीक है भाई अभी लिख देते हैं सबसे के पहले कहा है पांच बिंदू के नाम लिखने के लिए कहा जा रहा है तो पांच बिंदू के नाम अभी सरलता से लिख रहा हूँ O, देखिए, O दिखाई दे रहा है, एक है B, B भी दिखाई दे रहा है, फिर एक है C, एक है D, और एक है E, कहीं आपको पांच बिंदू नहीं दिखाई दे रहे हैं, बिल्कुल पांच बिंदू दिखाई दे रहे हैं, तो यह पांच बिंदू हम नहीं नाम लिख इसके बाद कहा है दूसरा एक रेखा ठीक है भाई एक रेखा के बारे में भी लिख देंगे एक रेखा अब रेखा क्या होती है बच्छो रेखा वो होती है जो अनिश्चित विस्तरत होती है यानि कहने का मतलब है अंतह विस्तरत होती है जिसका कोई अंत नहीं होता वो लिखा है तो मैं यहाँ पे नाम लिख देता हूं डीबी देखके बताइए कि डीबी जो है वो एक रेखा नहीं दिख रही आपको यहाँ पे तो डीबी लिख दीजिए यह बिलकुल एक रेखा है इसके उपर ऐसा चिर्ण लगता है ठीक है हो गया ठीक इसके बार में लिखा है चार किर्णे कितनी किर्णे चार किर्णे ठीक है किर्ण क्या होती है जिनका एक प्रारंभिक बिंदू तो होता है लेकिन अंतिम बिंदू नहीं होता तो देखिए प्रारंभिक बिंदू मैं माल लेता हूं ओ को ठीक है ओ को मैंने प्रारंभिक बिंदू माल लिया तो एक तो जो है हमारी किरन हो जाएगी कौन सी मैं यहाप पर लिख देता हूँ चार किरने है ना चार किरने ठीक चार किरने हो गया तो अब देखिए चार किरनों के बारे में हम यहाप लिख देते हैं ओई यह भी एक हो गई है ना किरन जो है इस पर ऐसा चिरने लगता है OE हो गई, फिर एक हो जाएगी OD, फिर एक हो जाएगी OB, फिर एक हो जाएगी OC इस तरह से जो है ये चार किरने हो गई, ठीक है न, क्या आपको समझ में आया, मुझे अमीद है आपको समझ में आया, बहुत अच्छे से इसके बाद में लिखा है चार केड़ों के बाद पांच रेखा खंड के नाम लिखिए पांच रेखा खंड के बारे में बताईए अब पांच रेखा खंड के बारे में बताना है तो बस कोई भी रेखा हों के खंड पांच जो है बता देते हैं सबसे पहले एक में को दिखी रहा है डी ये हो गया एक ओई हो गया और एक को सी हो जाएगा एक हो जाएगा ओबी और एक हो जाएगा आपका अपना ओडी ठीक है यह जो है आप देख पा रहे हैं कि पांच रेखा खंड हो गए रेखा के खंड हो गए टुकडे हो गए ठीक तो ये इस तरह से हमें हल करना था बच्चो प्रश्नक्रमांक एक अब आगे बढ़ते हैं बात करते हैं प्रश्नक्रमांक दो की क्या है प्रश्नक्रमांक दो सलगनाकरती में दी हुई रेखा के सभी संभव प्रकारों के नाम लिखी है और आप इन चार विंदू में से किसी भी विंदू का प्रयोग कर सकते ठीक है भाई अब इसमें रेखा के जितने भी प्रकार हमें दिखाई दे रहे हैं ठीक है फिर एक हो जाएगा DA, एक हो जाएगा DB, एक हो जाएगा DC, इस तरह से तो यह सारे नाम हो जाएंगे तो मैं लिख देता हूँ आपके सामने, आप इस पर जूरूप से समझ जाएंगे अभी एक मैं लिख देता हूँ जैसे मैंने पहले लिख दिया है यहां पर A B ठीक A C फिर A D ठीक फिर B C फिर B D फिर B D के बाद में C D फिर C D के बाद में अब उल्टा चलेंगे जैसे B A फिर हो जाएगा C A फिर हो जाएगा D A फिर हो जाएगा C B फिर हो जाएगा D B और फिर हो जाएगा D C इस तरह से यह हो गया तो यह आप लिख दीजेगा इतने नाम है ना इस परश्ट है अच्छे समझ में आ गया होगा आपको तो यह प्रश्न क्रमांग पूरी प्रश्ण वाली कितनी आसान हो गई समझना है ना ठीक है तो इसी तरह से हमें इससे करना है अब आते हैं प्रश्ण क्रमांग तीन पर लिखा है सलगना आकरती को देखकर नाम लिखना है जो आकरती दिए करती है किन किन-करum का सबसे पहलेते वाला लिखा है रहा है जिसमें बेंदू ev क्लित है हमें उरेखाआ पर के बारे मningenा है जिसमेंदू यह समय Ci और जिसमेंदू बिंदू E सम्मिलित है सम्मिलित है तो वो है A E A E अत्वा और नाम आप लिख सकते F E बताईए क्या मैंने सही लिखा A E अत्वा F E यह हो जाएगा कितनी सिरलता से पहचान लिया हमने फिर B वाला लिखा है A से होकर जाने वाली रिखा तो इसके उत्तर में क्या लिखेंगे हम इसके उत्तर में लिखेंगे A से होकर जाने वाली रिखा कौन सी है भाई क्या लग रहा है आपको जो A से होकर जा रही है चितर में देखके बताईए एक तो हो गया यह A E है ना और एक हो जाएगी हमारी DE ठीक है ये भी जा रही है तो आप इसको इस तरह से लिख दीजिए AE अत्वा लिख दीजिए DE जाने वाली रेखा पुछा है रेखा का तो कोई अंत होता नहीं है इधर भी ये तक जाएगी इसलिए DE लिख दिया हमने ठीक इसके बाब में C वाला C वाला प्रशन क्या है वहर एक हा जिस पर O इस्थित है अब ये तो आप इस पर शुरूप से समझ जाएंगे है ना समझी कह होंगे तो लिख देते हैं वहर एक हा जिस पर O इस्थित है जिस पर O इस्थित है एक है CO अत्वा एक है OC ठीक है CO या फिर OC समझ गए आप इस तरह से हो गया ये अपना है इसके बाद में आप D वाला दिया है प्रतिछेदी रेखाओं के दो यूग्म अब इनका कैसे पता चलेगा तो देखो मैं बताता हूं आपको प्रतिछेदी रेखाओं के दो यूग्म बूच रहा नहीं है तो अब इससे किस तरह से हल करना है मैं आपको बताता हूं हमने समझ तो लिया था ना कि प्रतिछेदी रेखाएं क्या होती है जो एक दूसरे को किसी एक बिंदू पर प्रतिछेद करती है है ना तो प्रतिछेदी रेखाओं के दो युग्म अगर लिखने हो तो कौन-कौन से लिख देंगे भाई एक तो लिख देंगे आप सीधे- बिंदू बी पर तो यह हो गया और एक दूसरा यूग में लिख दीजिए आप कौन सा एई कहां पर प्रतिछेद कर रही किसको एफ एक को प्रतिछेद कर रही देखो एई जो है वह एक को प्रतिछेद कर रही यह बिंदू इपर ठीक है तो यह हो गए प्रतिछेदी रेख है और आगे बढ़ते हुए बाद करते हैं प्रश्नकरमांग चार से तो क्या लिखा है निम्नलिखिच से होकर किती रेखाएं खीच जा सकती एक बिंदू अगर है तो उसरे होकर गजरने वाली कितनी रेखाएं खीच सकते हैं ये कह रहा था और कह रहा है क्या मैं एक रेखा ऐसी खीश सकता हूं कि इससे होके आप कहेंगे सर बिल्कुल खीश सकते हैं तो यह हो गया ठीक यह बिंदू है तो बिंदू को तो हम नाम दे देते हैं ए ठीक अच्छा अब मुझे बताईए क्या मैं एक रेखा इससे ऐसी खीश सकता हूँ क्या तो आप बुलेंगे बिल्कुल खीश सकते हैं सर ठीक है मैंने कहा अब मैं आपसे पूछता हूँ क्या मैं इससे होके एक रेखा इस तरह से खीश सकता हूँ तो आप कहेंगे हाँ सर ये रेखा भी आप खीश सकते हैं एक बिंदू से फिर मैं आपसे पूछता हूँ क्या मैं एक रेखा ऐसी भी खीश सकता हूँ इससे होके तो आप कहेंगे बिल्कुल सर आप खीश सकते हैं क्या एक रेखा मैं ऐसी खीश सकता हूँ इससे होके तो आप कहेंगे हां सर बिल्कुल खीश सकते हैं ठीक है तो इससे क्या समझ में आ रहा है इससे ये समझ में आ रहा है कि एक बिंदू से होकर गुजरने वाली अधन्त रेखाएं खीची जा सकती है जिनका कोई अंत नहीं है कितनी भी कीच सकता हूँ एक रेखा के उपर भी दूसरी कीच सकता हूँ है न उसके थोड़े से बगल से दूसरी तो आप यहाँ पर जवाब लिखिएगा क्या लिखेंगे देखिए लिखिएगा कि एक बिंदू से होकर होकर अनन्त रेखाएं अनन्त रेखाएं खीची जा सकती है ठीक है खीची जा सकती है यह आपको लिखना है बच्चो ठीक है यह आपका उत्तर हो जाएगा फिर लिखा है बी दो बिंदू ठीक है अच्छा मुझे बताईए यह दो बिंदू है मैं क्या एक रेखा ऐसी खीच सकता हूँ मुझे बताइएगा आप कहेंगे सर बिल्कुल खीष सकते हैं ये खीष दी मैंने ठीक है क्या आप और कोई रेखा खीष सकता हूं जिसमें ये दोनों बिंदू आ जाए नहीं खीष सकते है ना बिल्कुल नहीं खीष सकते तो अब जो है आपको यहां पे एक उत्तर लिखने क की जरूवत है क्या लिखने की जरूवत है उत्तर कैसे लिखेंगे आप लिख देंगे यहां पर कि दो बिंदूओं दो बिंदूओं से होकर से होकर केवल केवल एक ही रेखा खीची जा सकती है केवल एक ही रेखा खीची जा सकती है ठीक है इस तरह से हो गया इसके बाद में अब हम बच्चों जब हमने प्रश्निक रमांक कौन सा था चार हल कर लिए आप आगे देखते हैं हाँ प्रश्निक रमांक पांच प्रश्न करमांग 5 निमन लिखित इस्थितियों में से प्रत्यक के लिए एक रफ आकरति बनाई है और फिर क्या लिखा है उचित रूप से उसे नाम अंकित करने है उन्हें नाम देना भी कर देते कोई कठिनाही नहीं तो भाई सबसे पहले तो कहा है कि बिंदू P रेखा A B पर इस्थित है यह वाला लिखा है कि आप बिंदू P जो है वह रेखा A B पर इस्थित है तो सबसे पहले वह जिस रेखा पर इस्थित है वह रेखा कीज लेते हैं एक तो एक रेखा हमने खीज दी बच्चों यहां पर A ये एक रेखा हमने खीज़ दी ए बी इस पश्ट है रेखा है तो ये दो चिन्द भी लगाने पड़ेंगे हमें ये वाले है ना एरो के क्योंकि रेखा बोला है अच्छा अब क्या कहा है कि बिंदू P इस पर इस्थित है तो माल लेते हैं ये एक बिंदू है और इसका नाम करन कर दिया हमने बिंदू P तो बताइए क्या ये जो है पहला जो प्रशन है A वाला उसका हल नहीं है कि बिंदू P जो है वो एक ही रेखा A B पर इस्थित है इस पश्ट हो गया चलिए आप दूसरे पर आते हैं B वाला भी वाला क्या है रेखाएं चलिए ठीक है मतलब एक सी जादा रेखाओं की बात होगी रेखाएं XY और P Q बिंदू M पर प्रतिछेद करती है अच्छा यानि हमें दो प्रतिछेदी रेखाएं कीचनी है तो चलिए सबसे पहले दो प्रतिछेदी रेखाएं कीच लेते है एक ये हो गई एक ये हो गई ये हो गई दो प्रतिछेदी रेखाएं और कौन-कौन से नाम दिये हैं इसका एक XY और P Q तो ये हो गया XY और ये हो गया P Q क्या कहा है बिंदू M पर प्रतिछेद करती तो यह जिस बिंदू पर प्रतिच्छेत कर रही है इसका नाम दे रहते हैं M ठीक है इसका नाम हो गया M तो यह हो गया हमारा हल ठीक है यह हो गया हमारा हल यहां लिख देता हूँ इसके बाद में अब तीसरा वाला क्या लिखाए C वाला रेखा L पर E और F इस्थित है परन्तु D इस्थित नहीं है अच्छा, रेखा L पर है तो पहले तो रेखा L ही खीच लेते हैं भई, ये हो गई एक रेखा L ठीक, ये हो गई एक रेखा L इसको नाम दे रहते हैं हम L नाम दे दिया हमने अब कह रहा है कि यह जो L रेखा है इस पर E और F इस्थित हैं दो बिंदू लगा दिए E और F ठीक है भई लेकिन D इस पर इस्थित नहीं है तो D कहीं और होगा तो यह लगा दिए D क्या फरक पड़ रहा है D से इधर लगा दिए हमने सही किया न मैंने इसके बाद लिखा है O P और O Q बिंदू O पर मिलती है जो रेखा है O P और O Q है ठीक है D वाला तो जो देखा है दो O P और O Q यह कहां पर मिल रही है बिंदू O पर जाके मिल रही है तो ठीक है भाई अब कोई दिक्कत नहीं है मान लेते हैं एक यह रेखा है और यह हो गया, ओक्यू, इस पश्ट है, तो इस तरह से यह हमारा जो पांचो प्रश्ण था, इसके अंतर्गत आने वाले यह चार प्रश्ण भी हल हो गया, बड़ी सरलता के साथ में, चलिए भाई, अब हम आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं, अगले प्रश्ण की जो है, प् और इसकी बात हो रही है इस वाले की, ठीक है देख लिया, इस आकरती के संदर्व में बताईए, यानि क्या निम्नलिखित कथन सत्य है या असत्य है, अच्छा अच्छा, मतलब हमें सत्य और असत्य की जाज करनी है भाई ठीक है कोई दिक्कत नहीं है अभी कर देंगे क्या आप कठी नहीं हमने पढ़तो लिया है सब तो पहला प्रशन है Q, M, O, N और P रेखा M, N पर इस्थित बिंदू है ठीक है कौन-कौन से Q, M, O, N और P तो देखिए Q, M, O, N और P जो है ये रेखा M, N पर इस्थित है बिल्कुल सही बात है इस्थित तो है भाईया तो इसका उत्तर लिख देता हूँ सत्य यही तो लिखा था कि कठन के आगे सत्य है तो सत्य लिखिया सत्य लिखे, पहला तो सत्य हो गया, इसके बाद में दूसरा क्या लिखा है, M, O और N, रेखाखंड MN पर इस्थित बिंदु है, कौन-कौन से M, O और N जो है, ये रेखाखंड MN पर इस्थित बिंदु है, ऐसा कहा गया है, तो भाई ये बाद भी बिल्कुल सही है, और इसलिए हम यहाँ पर भी क्या लिख देंगे सत्य लिख देंगे दिखाई दे रहा है बिल्कुल है यह सब इस्थित फिर अगला है क्या कि M और N रेखाखंड M N के अंतह बिंदू है यानि M और N जो है वो रेखाखंड M N के अंतह बिंदू है अंत बिंदू है ये पूछ रहा है ठीक है तो ये रेखा के अंदर ही है ये सारे बिंदू है न तो ये वाली बाद भी बिल्कुल क्या हो जाएगी हमारी सत्य अंत बिंदू मतलब जो रेखा के बहितर हो ठीक तो बिल्कुल सही कहा गया इसके बाद में लिखा गया है अगला बिंदू है अब देखिए मैं आपको बाल बताता हूं कि रेखाखंड ओपी के अंतर बिंदू है कौन यहां पर प्रश्ण जो है गलत सब गया है और एन लिखा हुआ है ठीक है तो यह जो है मेरे ख्याल से थोड़ा गलत सा लग रहा है मुझे ऐसा नहीं है तो मैं यहां पर लिख देता हूं असत्य ठीक इसा ही नहीं है इसके बाद में अगला लिखा है क्या कि M रेखाखंड Q O के दोनों अंतर बिंदू में से एक बिंदू है ठीक है अब पहले Q O को देखी यह है Q O इसका अंतर बिंदू कौन सा है M एक दिखाई दे रहा है आपको है ना तो M जो ह क्या क्या अंतर बिंदू है ही नहीं तो यह जो है यह भी आपका क्या हो जाएगा असत्य असत्य हो गया फिर अगला लिखा है एफ वाला की M किरण ओपी पर एक बिंदू है किरण ओपी पर M जो है अगले प्रश्ण पर यह लिखा है किरण ओपी किरण ओपी से भिन आब बताईए यहां पर लिखा है किरण ओपी जो है वो किरण ओपी से भिन है ओपी जो है वो O-P से बिन है ठीक है मेरे खाल से हम आपे Q-P लिखा आना चाहिए प्रश्ण में है ना प्रश्ण में Q-P होगा तब ये जो है ये हमारा सत्य हो जाएगा मुझे ऐसा लगता है इसके बाद H वाला H वाला क्या लिखा है किरन O-P वही है जो किरन O-M है ठीक है, तो बिल्कुल ये जो लिखा है हुआँ पे ये पूरी तरह से असत्य है, आप समझ रहे हैं, है ना, इसके बाद लिखा है किरन-Om किरन-Op के विपरीत नहीं है, किरन-Om को देखिए जरा, अब बताइए कि क्या ये किरन-Op के विपरीत नहीं है, बताईए किरन OM जो है उसके बारे में बताईए कि क्या वो OP के विपरीत नहीं है वो तो है तो यहाँ पे आपका आजाएगा असत्य असत्य आ गया इसके बार लिखा है J वाला लिखा है क्या लिखा है किरन OP का प्रारंबिक बिंदू नहीं है अब किरन OP का कोई प्रारंबिक बिंदू ही नहीं है बताईए अगर प्रारंबिक बिंदू नहो तो किरन हो सकती है क्या हो ही नहीं सकती तो यह जो है भीया यह भी क्या हो जाएगा असत्य हो जाएगा ऐसा तो नहीं है इसके बाद में अगला लिखा है क्या लिखा है एन किरन एन पी और नम का प्रारंबिक बिंदू है अच्छी है आप और कोई प्रश्न है प्रश्नवली नहीं है बस प्रश्न 6 है तो मुझे उमीद है कि आपको यह प्रश्नवली बहुत अच्छे से समझ में आई होगी आप समझ गए होंगे कि बिंदु क्या है रेखा क्या है रेखा खंड क्या है प्रतिछेदी रेखाएं क्या है सामांतर रेखाएं क्या है किरंड क्या होती है है न इस सारी चीजें सारी अवधार्णा है आप समझ गए होंगे प्रशनावली के माध्यम से और मुझे उम्मीद है कि आप जरूर इस वीडियो के लिंक को शेर करेंगे अपने दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ ताकि वे लोग भी देखें इस वीडियो को समझपाई इस जानकारी को वीडियो पसंद आता है तो लाइक जरूर कीजेगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करके बताईएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, कितने अच्छे से समझ में आया है ये जरूर बताईएगा ठीक है और बाकि फिर मेरी आप से बहुत जल्द मुलकात होगी अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ में और तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार